Hello friends, Myastroguide में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक गुड न्यूज़ है। आप में से कई लोग बोलते थे कि, कि रिक्वेस्ट आती थी कि हमारी पत्री देख दो या व्हाट्सएप भी मेरे को कई बार करते हैं, तो प्लीज़ आगे से आपको व्हाट्सएप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जो हैं वो यूट्यूब के पे ही, वीडियो पे ही कमेंट करके अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस ऑफ बर्थ, तीन चीज़ें, डेट, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ जो है वहीं पे आप जो हैं वो ड्रॉप कर दें। जो भी मुझे लगेगा, जिसकी भी मुझे थोड़ा सा इंटरेस्टिंग सी लगेगी और कुछ सीखने वाली भी लगेगी, उसका मैं जो है वो वीडियो बना करके यूट्यूब पे डाल दिया करूँगा और आपको पर्सनल पहले आपसे डिस्कस करूँगा और उसके बाद मैं उसको वीडियो पे डालूँगा। तो उससे क्या होगा कि एक तो धीरे धीरे करके जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, उनका मेरे को एक तो वो मिल जाएगा, मतलब उनकी हेल्प हो जाएगी, उनकी मैं होरोस्कोप जो है वो देख लिया करूँगा। दूसरा, आप लोगों को लर्निंग होगी उसमें से। तो इस बार हमने ली हुई है एक होरोस्कोप अपने ही एक सब्सक्राइबर की, जो कि रहते हैं कनाडा में, इंडियन हैं वो, रहते कनाडा में हैं। उस होरोस्कोप में आपको इतने सारे कॉम्बिनेशन मिलेंगे, इतने सारे योग मिलेंगे, लेकिन उसके बाद भी जो ग्रोथ उनको मिलनी चाहिए थी वो नहीं मिली है। तो वो मैं उस वीडियो में, इस वीडियो में आगे मैं आपको बताने वाला हूं। मैं लेके चलूंगा आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। बस आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है मेरी कि प्लीज़ आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को देखना ना भूलें, आप हर वीडियो को व्यू करें। और एक रिक्वेस्ट और है आपसे कि प्लीज़ हर कोई जिनकी मैं पहले होरोस्कोप देख चुका हूं वो लोग थोड़ा सा शुरू में अवॉइड करें, क्योंकि जो नए लोग हैं, जो बाकी के लोग हैं जिन्होंने अभी एक बार भी नहीं दिखाई है, तो प्लीज़ पहले उनको मौका दें। तो एक एक करके, और थोड़ा सा जिस होरोस्कोप में लगे कि भाई हाँ लाइफ में काफ़ी चेंजेस आए हैं, काफ़ी चेंज हुई है लाइफ, चाहे वो बेटर के लिए हुई हो चाहे वर्स के लिए हुई हो, तो उससे क्या होता है हमारे जो दर्शक हैं, जो व्यूअर्स हैं, उनको काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो सीखने के लिए मिलती हैं। तो चलिए ऐसी ही एक जो है होरोस्कोप मैं आपको दिखाऊंगा जिसमें ढेर सारे योग हैं, लेकिन वो सफलता नहीं मिली क्योंकि एक खराब ग्रह की महादशा आ गई थी। तो मेन जो रोल होता है वो योगों का होता है होरोस्कोप में, योग और फिर उसके बाद महादशाएं। तो चलिए ले चलता हूं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और करते हैं उनके पाम का, उनके पाम का भी और उनके होरोस्कोप का एनालिसिस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए दोस्तों, आ गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और ये है मेरे पास एक date of birth. Date of birth है ये फर्स्ट सितंबर 1989 का, टाइम है इसका 5:20 AM और बर्थ है पंजाब का। तो जैसा कि मैंने पहले बताया, इस होरोस्कोप में आपको बहुत सारे योग, बहुत सारे कॉम्बिनेशन देखने को मिलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले सिंह लगन की कुंडली है ये, 5 नंबर इसका लगना है और राशि भी 5 नंबर की है। सिंह लगन, सिंह राशि, चंद्रमा यहाँ पे बैठे हुए हैं और लगन में ही बैठे हुए हैं मंगल, सूर्य, चंद्रमा और केतु।
ठीक है, यहाँ पे शुक्र बुध का योग है, शनि बैठे हुए हैं पंचम भाव में, राहु है इनके सेवंथ हाउस में और ये हैं जुपिटर इनके यहाँ पे। आप देखिए इस कुंडली की स्पेशलिटी देखिए, सबसे पहले लग्न, लग्नेश लग्न में बैठ के मंगल के साथ पराक्रम योग बना रहा है। पहले अच्छे योगों की बात करते हैं, ओवरऑल कुंडली को देखते हैं और अच्छे योगों की बात करते हैं। चंद्रमा मंगल के साथ बैठ करके यहाँ पे लक्ष्मी महालक्ष्मी योग बना रहा है, महाधन योग बना रहा है। उसके बाद सूर्य मंगल के साथ बैठ के पराक्रम योग बना रहा है। यहाँ पे बुध और शुक्र बैठ के यहाँ पे लक्ष्मी नारायण योग बना रहे हैं। देखिए कितने अच्छे योग हैं यहाँ पे, ठीक है। इस कुंडली में बहुत सारे अच्छे योग हैं। कई बार हम लोग बहुत खुश होते हैं जब हम होरोस्कोप देखते हैं कि यार होरोस्कोप में तो इतने बढ़िया बढ़िया योग हैं। यहाँ पे देखिए लग्नेश लगन में सारी चीजें तो बढ़िया हैं, और क्या है। शुक्र देखिए जो कि कर्मेश है, इसके लॉर्ड एकादश के साथ मिलके यहाँ पे लक्ष्मी नारायण योग बना रहे हैं। तो हम लोग कई बार बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं जब हम इतने सारे योगों को कुंडली में देखते हैं। लेकिन जो देखिए होता क्या है कि एस्ट्रोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं वो होती हैं महादशाएं, क्योंकि आपको रिजल्ट तो तभी आएगा ना जब उस प्लेनेट की महादशा आएगी। अब देखिए ये पर्सन जो हैं ये कनाडा में है, हालांकि कनाडा में रहते हैं, ठीक है, लेकिन अभी जो इनका पीरियड चल रहा है, टाइम जो इनको ग्रोथ लाइफ में मिलनी चाहिए थी वो ये नहीं कर पाए, तो वही हम सीखेंगे आज यहाँ पे। सबसे पहले आज आते हैं, देखिए सबसे पहले आज आते हैं और देखते हैं इनके होरोस्कोप में जो है वो खराब योग क्या है। देखिए सबसे पहले इनका महादशा क्यों नहीं राइज कर पाई ये, क्योंकि इनको जो महादशा मिली वो मिली सबसे पहले जो अभी करंट में जब ये अपनी टीन एज पे आए थे तो इनको महादशा मिली थी राहु की। राहु की महादशा इनको मिली 12 अक्टूबर 2017 को, 2017 से इनको राहु की महादशा मिल गई, ठीक है। और राहु बैठे हुए हैं इनके सेवंथ हाउस पे शनि की राशि में, एक पाप ग्रह दूसरे पाप ग्रह की राशि में। हालांकि शनि और राहु मित्र हैं, लेकिन क्योंकि शनि जो है पाप ग्रह माना जाता है और राहु का वहां पे बैठना बिल्कुल भी सही नहीं होता। अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी राहु के ऊपर तो आप जा करके देख लीजिए, क्योंकि देखिए एस्ट्रोलॉजी ये नहीं है कि अपनी कुंडली के हिसाब से सिचुएशन बदल दो, आपकी सिचुएशन हमेशा सेम रहनी चाहिए। राहु अगर यहाँ पे खराब फल देता है तो सेवंथ हाउस में खराब फल ही देता है। मैंने अपनी होरोस्कोप में बताया हुआ कि राहु तीन छः ग्यारह दस घर में, इस घर, इन घरों में अच्छे फल देता है, खासकर तीन छः ग्यारह में। यहाँ पे राहु बिल्कुल अच्छा फल नहीं देता। उससे भी बड़ी बात, उससे भी बड़ी बात कि राहु जो है सूर्य का शत्रु है, परम शत्रु है इसका, सूर्य का पांच नंबर का, पांच नंबर का जो है वो परम शत्रु है, इसीलिए अपने शत्रु के लगन के लिए राहु कभी भी अच्छे फल नहीं देगा। राहु ने इनको जो है वो क्या कर दिया, जो लाइफ में इन्होंने ग्रोथ करनी थी वो नहीं इनको करने दी, इनकी लाइफ में इन्होंने इनको उलझा के रखा।
<laughs> एक और चीज इस होरोस्कोप में जो आपको देखने मिलेगी, इतने अच्छे योग होते हुए भी फलीभूत नहीं हो पाए। यही कारण होता है, लोग कहते हैं कि हमारी पत्री में इतने अच्छे अच्छे योग हैं लेकिन रिजल्ट नहीं मिला। क्यों नहीं मिला? क्योंकि देखिए राहु की पोजीशन कितनी खराब है। यहाँ पे केतु जो हैं, केतु हर प्लेनेट को यहाँ पे खराब कर रहे हैं। मंगल के साथ अंगारक दोष यहाँ पे लगा रहे हैं, सूर्य के साथ और चंद्रमा के साथ ग्रहण दोष। यहाँ पे केतु ने बिल्कुल हालत जो है वो खराब कर दिया। इसीलिए इस पत्री के लिए राहु की दशा कभी भी बहुत अच्छी नहीं जाएगी। ठीक है, सबसे पहले जब इन्होंने मेरे से ये पूछा था तो मैंने इनको बताया था कि आपका जो पत्री दिखाने का मेन कारण है वो है आपकी शादी। ये देखिए यहाँ पे शादी को मेरे को कैसे पता चला कि इनकी शादी का क्वेश्चन होगा। बत्तीस साल की एज है, इनको मैंने छूटते ही बोल दिया, या कि या मैंने छूटते ही इनको सबसे पहले यही बोला, बिना इनसे पूछे मैं इनको जानता नहीं था कि आपकी शादी होनी नहीं चाहिए और अगर हो गई होगी तो अभी तक तो टूट भी चुकी होगी। क्यों? क्योंकि देखिए शनि के घर में राहु का बैठना और शनि का खुद के घर को देखना, कहते हैं ना कोई भी प्लेनेट अपने घर को देखता है अच्छा होता है, इसका मतलब शादी होगी, लेकिन शनि डिले का कारक है, इसीलिए शादी में बाधा आएगी या शादी जो है मैरिज मैरिज जो है वो डिले होगी। दूसरी बात जो मैंने इनको बताई वो है इनका चंद्रमा, सबसे खराब पोजीशन इनके चंद्रमा की है। द्वादश एक होकर के लगन में बैठे हुए हैं, ठीक है, विदेश का कारक है, मतलब जब लग्नेश का द्वादश के साथ संबंध बनता है तो विदेश चला जाता है आदमी, कोई बड़ी बात नहीं है, चले गए कनाडा चले गए, लेकिन मन जो है मन इनका बिल्कुल अशांत रहा। डिप्रेशन में भी चले जाए गए, ये एक बार के लिए डिप्रेशन में चले गए क्योंकि चंद्रमा पूरी तरह से पीड़ित है, मंगल के साथ पीड़ित है। मंगल के साथ हालाँकि यहाँ पे योग तो बना रहा है, बट जब कोई शुभ ग्रह की नजर पड़े तो वो योग और ज्यादा फलीभूत होता है, लेकिन अगर साथ में किसी और पाप ग्रह का साथ हो, जैसे केतु का यहाँ पे साथ हो जाना, आदमी को एकांत की तरफ लेके जाता है, ठीक है, बिल्कुल दुनिया से डिटैचमेंट दे देता है। दूसरे ऐसे आदमी बहुत इंट्रोवर्ट होते हैं, अपने आप में ही लीन रहने वाले होते हैं, अपने आप में ही दूसरों से जो है ज़्यादा ये अपना जो विचार है, व्यूज़ हैं, उसको एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। यहाँ पे देखिए इतने अच्छे योगों के होते हुए एक चीज़ जो इन्होंने मुझे खुद बताई वो है इनका जो एडिक्शन जो है वो इनका सेक्स के प्रति, वो देखिए ये इनका वीनस का यहाँ पे बैठना, जब भी मरकरी के साथ वीनस बैठे ये पत्री में अच्छा योग पैसे के लिए तो माना जाता है, लेकिन अगर शुक्र खराब हो थोड़ा सा भी, देखिए शुक्र नीच के हैं यहाँ पे, हालाँकि नीच भंग राजयोग है यहाँ पे, ये भी राजयोग में काउंट होगा, नीच भंग राजयोग है, बिल्कुल फलीभूत होगा, लेकिन देखिए सिंह लगना के लिए है शुक्र यहाँ पे, लगन जो है वो सिंह है तो उसके लिए रिजल्ट देंगे वो, पर एक अच्छी दशा मिलने पे। लेकिन यहाँ पे ये खराब रिजल्ट क्यों दे रहे हैं? क्योंकि खराब दशा मिली हुई है और पहले नीचता होगी तभी तो भंग होगी नीचता। नीच भंग राजयोग का मतलब ये है कि पहले इनको एडिक्टेड बना दिया इसने, इनको बहुत ही एडिक्टेड बना दिया। और आप ये देख रहे होंगे यहाँ पे मैंने इनका ये हाथ का भी <laughs> वो कर रखा है, इसी सॉरी, इसीलिए मैं कहता हूं कि आप चाहे लोशो ग्रिड करो, चाहे हैंड का एनालिसिस करो, पामिस्ट्री करो, लेकिन इसको नहीं छोड़ना चाहिए। अब इस इनके हाथ पे आ जाते हैं और एक मैजिक देखते हैं। जो लोग एस्ट्रोलॉजी को झूठ मानते हैं उनको मैजिक दिखाता हूं। यहां पे देखिए इनका शुक्र पर्वत कितना उभरा हुआ है। ये देखिए शुक्र पर्वत को देखिए कितना उभरा हुआ शुक्र पर्वत है इनका। शुक्र यहाँ पे बुध के साथ बहुत जबरदस्त योग बना रहा है, प्लेसमेंट बहुत अच्छी है सेकंड हाउस में। शुक्र अत्यधिक उभरा हुआ होना शुक्र का बोलते हैं, बहुत अच्छा नहीं माना जाता। Excess of everything is bad. कितना उभरा हुआ शुक्र है इनका, तो यही इनके लिए एक जो है कारण बन गया, इनको बहुत ही जबरदस्त एडिक्टेड हो गए थे ये, ठीक है। दूसरी चीज इस पत्री में जो इस हाथ से मैच करती है वो है इनका मून पर्वत। देखिए मून यहाँ पे खत्म है। कई बार हमें पत्री में नहीं पता चल पाता कि ये स्ट्रोंग है, मित्र के घर में है तो उसको स्ट्रोंग बोले या तो कैसे, आप इससे भी देख सकते हो। देखिए यहाँ पे इनका मून पर्वत ही नहीं है, बिल्कुल खत्म मून पर्वत है ये, ये बिल्कुल खत्म है मून पर्वत। देखिए अगर आप इनको देखिए तो इनका ये हैंड का ये वाला साइड जो है बहुत उभरा हुआ है, ये वाला साइड जो है इनके हैंड का बिल्कुल खत्म है। दूसरी चीज इनके हाथ में जो है वो आप देखिए, फिर भी आप बोलोगे भाई मून पर्वत खत्म है, फिर ये बाहर कैसे गए, विदेश यात्रा क्यों गए? क्योंकि इसके लिए मून का होना, विदेश गए हैं। लेकिन, लेकिन अगर आप देखोगे इनके हाथ में ये एक रेखा यहाँ से चल के आ रही है और ये आ रही है यहाँ पे इनके चंद्र पर्वत तक, इसी वजह से ये जो है वो विदेश गए हैं। और दूसरा अगर बात देखें आप तो इनकी ये जो भाग्य रेखा है ये भी कुछ ऐसी है। देखिए लोगों की ऐसे जाती है, भाग्य रेखा कुछ इस तरह से आती है, ठीक है। लेकिन इस हाथ में अगर देखोगे आप तो जो भाग्य रेखा है वो कुछ इस तरह से आते हुए हल्की हल्की सी, हल्की हल्की सी लगभग लगभग चंद्र पर्वत तक जा रही है। अगर इसको डीपली आप देखोगे तो ये चंद्र पर्वत तक आ रही है, ठीक है, इसीलिए ये फौरन चले गए, ठीक है। दूसरी चीज, चंद्रमा और खराब क्यों हुआ? क्योंकि इनके हाथ में ये देखिए कुछ इस तरह का कुछ अजीब सा ये एक निशान बन रहा है, देखिए ये, तो इसीलिए ही ये विदेश चले गए हैं। विदेश जा करके ये सेटल हुए हैं, हालांकि बहुत ग्रोथ नहीं करी है अभी, बट स्टिल एक अच्छा साइन है ये। लेकिन चंद्र पर्वत का वीक हो जाना जो है वो दिखाता है इनकी मानसिक स्थिति को, इनमें इनके डिप्रेशन में जाने की स्थिति को बताता है कि मनोबल जो है वो इनका कई बार टूट जाएगा, जबकि इतने स्ट्रोंग होने के बाद देखिए दोनों चीजों में कितना फर्क है, अंदर से बहुत स्ट्रोंग है लेकिन मन से टूट जाते हैं। शक्ति बहुत है इनके अंदर, सूर्य मंगल का पराक्रम, पराक्रम ही बहुत है, जूझते रहते हैं लेकिन टूट जाते हैं एक टाइम पे, क्योंकि ऐसी सिचुएशन हो जाती है जिसमें अच्छा से अच्छा आदमी टूट जाता है। तो ये मंगल यहाँ पे इनका ये सिचुएशन है, ठीक है। अब मैंने इन्होंने शादी के लिए पूछा था, जो कि मैंने इनको बताया था कि आपकी शादी जो होगी वो होगी इस साल नवंबर के बाद से योग बनेंगे तैंतीसवें साल में। देखिए जब भी शनि अपने घर को देख रहा हो, शनि जब भी शादी के घर को देखता है श्योर शॉट है। अगर कहीं से जुपिटर ना देख रहा हो या शुभ ग्रहों की दृष्टि ना हो, यहाँ पे हालाँकि जो जुपिटर देखता हुआ है, फिर भी राहु की वजह से और शनि के खुद के घर को देखना, उस पे भी राहु पे शनि की दृष्टि जो है डिले का कारण बताता है, बाधा बताता है, तो ऑब्स्टेकल्स बताता है। उनतीस साल से पहले तो वैसे ही कभी शादी होती नहीं है, लेकिन इनकी शादी जो है तैंतीसवें साल में मैंने इनको बताया कि तैंतीसवें या पैंतीसवें साल में इनकी शादी होगी। तैंतीसवें क्यों बताया? क्योंकि तैंतीस में उस टाइम पे इनको चल रही होगी राहु में गुरु की महादशा, ठीक है। गुरु यहाँ पे बैठे हुए हैं, देखिए यहाँ से गुरु जो है अपनी यहाँ से नौवीं दृष्टि से इसको देखेंगे यहाँ पे, और वैसे भी एक नवंबर के बाद जो है गुरु मकर राशि से कुंभ राशि में यहाँ पे प्रवेश करेंगे अपने गोचर में यहाँ पे। तो ये शादी के जो हैं बहुत ही प्रोमिनेंट चांसेस हैं इनके शादी होने के यहाँ पे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इनके, थोड़ा सा और देखते हैं इनके यहाँ पे मैच करते हैं। देखिए होता क्या है, योग बहुत सारे होते हैं लेकिन फलीभूत नहीं होते। अब अच्छी बात क्या है कि ग्रोथ कब मिलेगी इनको। देखिए राहु की दशा 2035 तक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि 2035 तक ये बिल्कुल भी ग्रो नहीं करेंगे। इनिशियली जब तक ये मेडिटेशन मैंने इनको करने को बताया है, शुक्र के लिए जो सबसे ज़्यादा काम खराब किया है शुक्र ने इनका ओम द्राम द्रीम द्रोम शुक्राय नमः। हालाँकि राहु की महादशा का मेन मेजर इंपैक्ट जो है राहु की महादशा का है, लेकिन वीनस की वजह से जो मैंने एडिक्शन बताया आपको यहाँ पे, वो उसकी वजह से तो मैंने इनको बताया कि वो अपने शुक्र को स्ट्रॉन्ग करें, नीच का शुक्र है उसको अच्छा बनाएँ, उसको उच्च पे ले जाएँ। बुध के साथ बैठा हुआ है, कर्मों के द्वारा आप इसको कर सकते हो। ओम द्राम द्रीम द्रोम शुक्राय नमः का जाप करके आप इसको ठीक कर सकते हो। राहु का बीज मंत्र का 108 बार जाप करने के लिए मैंने मैंने इनको बताया है, जब तक राहु की महादशा चलेगी तब तक इनको जो है राहु के मंत्र का, राहु के ओम राम राहवे नमः का मंत्र का इनको जाप हमेशा करना पड़ेगा 108 बार। और खासकर जो ब्लाइंड लोग होते हैं या जो ऐसे लोग होते हैं जो बहुत गरीब होते हैं, जो पैसे के लिए तरस रहे होते हैं, उनको जो है हेल्प करोगे करेंगे तो इनकी निश्चित रूप से ग्रोथ होगी। माइंड पे कंट्रोल करना होगा। देखिए जो हमारे एस्ट्रोलॉजिकल ये है कि डोनेशन कर दो, ये कर दो, वो तो है ही है। सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट हम वहीं अपने मेंटल लेवल पे करना चाहिए। इनको मेंटल लेवल पे बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है, मेडिटेशन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वरना ये जो जितना मर्जी डोनेशन कर ले कभी फलीभूत नहीं होगा। अभी क्या है, इस एक देखिए इसे कहते हैं ग्रहों का योग। इनके गर्लफ्रेंड भी है पिछले सात साल से ये लोग हैं, लेकिन फिर भी शादी नहीं कर पा रहे। ऐसा नहीं है कि लड़की नहीं है, लेकिन ग्रह अपना असर, इसे ही तो कहते हैं एस्ट्रोलॉजी का चमत्कार कि सब कुछ चीज़ आपके पास है लेकिन आप मटेरियलाइज नहीं कर पाओगे, उसका उपभोग नहीं कर पाओगे अगर आपकी किस्मत में नहीं लिखा हुआ है। यहाँ से शनि तीसरी दृष्टि से, मंगल यहाँ से जो है अपने शत्रु के घर को देखते हैं। देखिए यहाँ से सूर्य का यहाँ पे देखना इन इस घर को। वैसे तो कहते हैं कि तीन चार ग्रह अगर एक घर को देखते हैं तो वली हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर ग्रह देखिए यहाँ पे सारे के सारे शत्रु ग्रह हैं। ये चंद्रमा, सूर्य, मंगल सारे के सारे शत्रु ग्रह हैं ये। लेकिन अब क्वेश्चन ये बनता है कि क्या इनकी शादी जो है वो सक्सेसफुल हो पाएगी? बिल्कुल हो पाएगी, क्योंकि जुपिटर की यहाँ पे दृष्टि है। तो अगर जितनी मैरिज डिले होगी उतना मैरिज में मैरिज के टिकने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। एक चीज़ और जो मैं इस पत्री में दिखाना चाहता हूँ, यहाँ पे देखिए, अगर आपने इस पत्री में देखना हो तो यहाँ पे देखिए इनकी ये जो लाइन है, थोड़ा सा मैं इसको ये करूँ तो देखिए यहाँ तक जो इनकी लाइन है ये बहुत गड़बड़ गड़बड़ सी लाइन है, ये यहाँ तक कोई पैंतीस छत्तीस चालीस साल तक, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड पार्ट ऑफ लाइफ है, देखिए यहाँ पे थोड़े थोड़े कट देखने को मिल रहे होंगे आपको। अगर मैं इसको यहाँ पे दिखाऊं, ये देखिए कटी फटी सी, ये थोड़ा सा उलझी हुई सी रेखा है, डबल दो दो तीन तीन ऐसे कट लगे हुए हैं। लेकिन इस पॉइंट के बाद, ये जो पॉइंट है यहाँ पे, इसके बाद देखिए कितनी शार्प गई है। तो लाइफ का जो सेकंड हिस्सा है इनका वो बहुत अच्छा इनका जाने वाला है, ठीक है। अब आ जाते हैं बात इनकी हृदय रेखा। देखो इनको जो आघात होते हैं, जो इनको वो होता है, एक तो देखिए ये लाइन पूरी ही खराब है जो इनकी मस्तिष्क रेखा है, ये देखिए इसमें देखिए ये जुड़ी हुई लाइनों का होना कभी भी अच्छा नहीं माना जाता है। यहाँ से भी ये देखिए हार्ट लाइन पे कैसे जंजीर नुमा हार्ट लाइन है इनकी, तो ये भी यहाँ पे इनकी सही नहीं है। हैंड जो है इनका बिल्कुल स्केयर हैंड है, प्रैक्टिकल लोग होते हैं, बहुत स्केयर हैंड है, ठीक है। तो ये है। और इसमें अगर मैं बोलूं तो इनका सॉरी इनका जो गोल्डन पीरियड होगा इनकी लाइफ का, वो होगा इनका जब जुपिटर की महादशा इनको चलेगी 2035 में, क्योंकि पंचमेश होकर के गुरु और शनि का यहाँ से योग चलेगा, तो इनको अपनी वाइफ के साथ मिलके कुछ ऐसा काम करेंगे ये, या तो वाइफ की तरफ से कुछ, फैमिली की तरफ से कुछ काम मिलेगा इनको, क्योंकि यहाँ से देखिए दोनों योग बना रहे हैं। यहाँ से केंद्र का स्वामी जो है ये इसके साथ पंचमेश और सप्तमेश का यहाँ पे राजयोग बन रहा है। तो एक तो बात ये तय है कि मैरिज के बाद तो ये ग्रो करेंगे डेफिनेटली। दूसरी चीज़, इनको Job के बदले Business करने के लिए ज़्यादा मैंने इनको मोटिवेट किया है, कह भी रहे हैं कि मैंने Business करने की सोची हुई है, बट अभी जो है दशाएं फेवरेबल नहीं है। तो <laughs> और इस कुंडली में मुझे लग रहा है मैं सारे चीज़ें बता चुका हूँ आपको। एक चीज़ जो मैं इस होरोस्कोप में बताना भूल गया वो ये है कि अब इनका भक्ति की तरफ बहुत ज़्यादा वो करने लगा है, वो भी केतु की वजह से। केतु जो है हमें साधना, भक्ति, तंत्र मंत्र, इन सब चीज़ों में प्रेरित करना है। तो।